Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग अस्तर वाले ब्लाउज की सिलाई सीखने वाले हैं। विद इसमें हम लोग designer Blouse भी देखने वाले हैं, जैसे कि बैक पार्ट और स्लीव्स में हमें डिज़ाइन बनानी हो हुई तो हम कैसे ब्लाउज़ की सिलाई करते हैं, तो सारा कुछ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो हमने इस ब्लाउज़ की कटिंग जो किया था उसका वीडियो मैंने आपको दिखाया है। तो वो वीडियो जैसे हमने कटिंग किया था तो इसी तरह से हमने फ्रंट पार्ट उठा लिया है और उठाने के बाद यहाँ पर हमें मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को इस तरह से जोड़ लेना है। जोड़ने के बाद जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें कट कर देना है। अब इस तरह से इसको कंप्लीट करने के बाद इसको हमें बीच से कट करना होगा, क्योंकि यहाँ पर हमारी हुक पट्टी और आई पट्टी लगेगी। तो दोनों साइड से हमें बिल्कुल सेंटर से बिल्कुल सेंटर के दोनों साइड से हमें सिलाई लगा लेना है और इसको कट कर देना है। और सेम ऐसे ही बेल्ट को भी कल अलग कर लेना है। तो बेल्ट में जो हमने लाइन ड्रॉ किया था उसके दोनों साइड से हम सिलाई लगा देंगे, बीच से इसे कट कर लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर चार कम, पार्ट कंप्लीट कर लिया है, चार पार्ट अलग अलग कर लिया है। अब यहाँ पर एक एक पार्ट कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले ऊपर वाला पार्ट हमने इस तरह से लिया और लेने के बाद बस यहाँ पर इस तरह से सिलाई लगा देंगे। अब जैसे हमने ये वाला टक्स कंप्लीट किया है, सेम ऐसे ही बाकी के बचे हुए तीनों टक्स कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर चारों टक्स कंप्लीट कर लिया है, देख सकते हो। अब इसके बाद जो हमने बेल्ट अलग की है वही बेल्ट ले लेंगे और लेने के बाद इस तरह से रखेंगे। जैसे हमने यहाँ पर गोलाई पे कट किया है वैसे ही गोलाई पे यहाँ पर हम इसे जोड़ लेंगे। तो बस हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया। अब इसके बाद इसको हम सीधा करेंगे और ऊपर की साइड से हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। ये हमने सिलाई लगाया। आगे की साइड जो हमारा एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें कोना निकला हुआ होगा, उसे बराबर से कट कर लेना है। तो जैसे हमने ये वाला पार्ट कंप्लीट किया है ना, सेम ऐसे ही दूसरा पार्ट भी कंप्लीट करके ले लेना है। अब यहाँ पर हम हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो इसके लिए जो हमने हुक पट्टी आई पट्टी के लिए पट्टियाँ कट की थी वो ले लेंगे। तो घटवा पट्टी के लिए हमने पतली वाली पट्टी कट की थी और बढ़वा पट्टी के लिए इस तरह से मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक दोनों कट किया था। और ये हमने यहाँ पर ले लिया है अपनी पतली वाली पट्टी और बस यहाँ पर अस्तर वाली पट्टी लेनी है और एक पैर का मार्जिन लेते हुए आगे की साइड से सिलाई लगा देनी है। अब इसके बाद जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाएंगे और फिर इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे, हाथ से प्रेस करेंगे और फिर इसको हम पूरा अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे। और जो भी एक्स्ट्रा का पट्टी है उसे हमें कट कर देना है। अब इसके बाद हम यहाँ पर बढ़वा पट्टी कंप्लीट करेंगे। तो मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को इस तरह से लेंगे और बस यहाँ पर दोनों को जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हम कट करके निकाल देंगे। एक साइड हाफ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे जिसको हम इस तरह से अंदर की साइड को फोल्ड करके ऊपर से सिलाई लगा देंगे। तो ये हमने यहाँ पर पट्टी तैयार कर ली है। अब इस पट्टी को ऐसे लेंगे, लेने के बाद यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे इस तरह से।
अब ये सिलाई लगाने के बाद इसको पूरा ओपन करेंगे, जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को करेंगे और बस इस तरह से अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो सीधे साइड से हमें यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगानी होती है, लेकिन नीचे वाला फैब्रिक हमारे यहाँ पर सिलाई पे दबना चाहिए। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। तो ये हमने यहाँ पर अपनी घटवा पट्टी बढ़वा पट्टी बना ली है। अब यहाँ पर हम अपनी पाइपिंग बनाएंगे। तो देखो यहाँ पर मैंने जब कट किया था तो मैंने अस्तर वाले फैब्रिक से पट्टियाँ और रेब में कट की थी। तो यहाँ पर हम पाइपिंग नहीं बनाएंगे, यहाँ पर हम इस तरह से केवल पट्टी को मतलब गले को फोल्ड करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें लेस लगानी है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर इस पट्टी को लिया, आगे की साइड से जो एक्स्ट्रा थी उसे कट किया, अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए सिलाई लगाया और फिर जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को किया और फिर इस तरह से सिलाई लगा दिया। अब जो हमारी पट्टी है उसको पूरा अंदर की साइड को मोड़ते हुए सिलाई लगा देंगे। अब इसके बाद ये हमने यहाँ पर इतना गला कंप्लीट करा। अब हम यहाँ पर सीधे साइड से अपनी और जो भी लेस लगानी है वो लगा देंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर आगे की साइड लेस लगा दिया और फिर इसके बाद दोबारा से इसके मतलब दूसरे साइड से भी सिलाई लगा देनी है लेस के ऊपर। ये हमने यहाँ पर एक गला तैयार कर लिया है। सेम ऐसे ही दूसरा वाला गला भी तैयार करके ले लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर दोनों गला तैयार कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपने फ्रंट पार्ट की पट्टी को मतलब घटवा पट्टी को बढ़वा पट्टी के ऊपर उठा के रखा और पिन से सिक्योर कर दिया, उसको हमने साइड में रख दिया। अब हमने ले लिया है अपना बैक पार्ट। बैक पार्ट का अस्तर केवल लिया है, अभी मेन फैब्रिक नहीं लिया है। अब इसके क्योंकि मुझे बैक पार्ट में डिज़ाइन बनानी है, बहुत से लोग कमेंट्स करते हैं कि अगर बैक पार्ट में डिज़ाइन बनानी हो तो साथ में हमें पूरा ट्यूटोरियल दीजिएगा बैक पार्ट की डिज़ाइन का, स्लीव्स की डिज़ाइन का, सारा कुछ। तो मैंने सोचा चलो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सारा कुछ दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक इंच की स्क्वायर में फैब्रिक लिया है और फैब्रिक लेने के बाद यहाँ पर इसको हम तिकोना बनाएंगे, कोने से कोना मिलाएंगे, फिर से कोना से कोना मिलाएंगे और बस ऐसे ही सारे पैटर्न बना लेंगे। तो जितना हमारा गला है उसी हिसाब से ये पैटर्न बनेंगे, मतलब उतने ही हमें पैटर्न ये चाहिए होगा। तो बस इस तरह से यहाँ पर हम इन्हें कंप्लीट करते हैं और कंप्लीट करने के बाद जो हमारा कोना निकला हुआ हो इसे हम बराबर से कट कर लेंगे। तो देख सकते हो इस तरह से ये हमने यहाँ पर एक पैटर्न तैयार किया हुआ है। अब जैसे हमने ये पैटर्न तैयार किया ना, ऐसे ही कई सारे पैटर्न हमने तैयार कर लिया है। अब इसके बाद जो हमने अस्तर वाला फैब्रिक लिया है उसको हम ऐसे रखेंगे और देखो ये जो पैटर्न है, जो मार्जिन है, उसको हम गले के साइड को जो हमारा खुला हुआ भाग है उधर साइड को रख रहे हैं और जो कोना है वो अंदर की साइड को ऐसे रख रहे हैं। और बस ऐसे ही रखने के बाद पूरे गले पे हम इसी तरह से इनको लगाएंगे और पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो बस इन्हें हम सिलाई लगा लेते हैं। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर पूरे गले पे ये, ये पैटर्न हमने लगा दिया है। अब हमने मेन फैब्रिक के सीधे साइड में हमने अपना अस्तर वाला फैब्रिक रखा है और जो पैटर्न थे वो अंदर की साइड को है, बीच में है मतलब। और बस यहाँ पर जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक था गले पे हमने सिलाई लगा के कट कर दिया है और फिर इसको हम इस तरह से पलट देंगे। तो हमने इसीलिए सीधे साइड में अपना अस्तर वाला फैब्रिक रखा था क्योंकि ये अब पलटने के बाद उल्टे वाले भाग में चला जाएगा। और बस ऊपर से यहाँ पर अब हम सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। ये हमने यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगा लिया।
अब ये सिलाई लगाने के बाद हम मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेंगे। तो यहाँ पर मैंने कहीं कहीं पे पिन लगा के रखा है जिससे कि हमारा फैब्रिक इधर उधर नहीं भगे और जो भी हमारा एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें बराबर से कट कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमने गले पे लेस लगा दिया है, तो दो लेयर में मैंने लेस लगाई है। अब इसके बाद जो हमारा बैक पार्ट का डॉट है, डॉट का हम कंप्लीट करना है तो बस इस तरह से पकड़ना है। पकड़ने के बाद यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। सेम ऐसे ही दूसरा वाला पैटर्न भी तैयार कर लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर दो दोनों डॉट कंप्लीट कर दिया है। अब जो हमने फ्रंट पार्ट तैयार करके लिया था दोनों को इस तरह से रखेंगे, यानी कि दोनों का सीधा साइड अंदर की साइड को, उल्टा साइड दोनों को बाहर की साइड को, और बस यहाँ पर हम अपने शोल्डर पर सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से हमने शोल्डर पर सिलाई लगा लिया, दोनों शोल्डर हमने जोड़ लिया है। अब यहाँ पर सीने का नाप डालेंगे, नीचे कमर का नाप डालेंगे। तो जो भी हमारा सीने का साइज है उसका हाफ करके यहाँ पर निशान डालेंगे। जैसे ये बत्तीस साइज का ब्लाउज़ है तो बत्तीस साइज को बत्तीस को हम दो से डिवाइड करेंगे तो सोलह आएगा। तो सोलह पर हमने निशान लगाया, आपका जो भी साइज हो निशान लगाइएगा उसी हिसाब से। और सेम तरीके से कमर का भी निशान डालना है, जो भी कमर साइज है उसको हमें हाफ करके निशान लगाना है। और इस तरह से यहाँ पर हमें तो जो हम कमर का नाप डाल रहे हैं ना वो थोड़ा सा एक इंच ऊपर नाप डालेंगे, क्योंकि नीचे हमारा फोल्ड होने में फैब्रिक चला जाएगा। अगर आप नीचे ही बिल्कुल डाल दोगे जाके तो फिर थोड़ा सा ब्लाउज़ लूज हो जाएगा। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर निशान डाला और निशान डालने के बाद बस यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। हमने लाइन खींच लिया है, उसी लाइन के ऊपर हमने सिलाई लगा दी। अब एक्स्ट्रा का फैब्रिक जो आगे का है उसे हमने कट कर दिया है इस तरह से। और कटिंग करने के बाद ये यहाँ पर जो हमारा एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसको बैक पार्ट का उसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और ऊपर से सिलाई लगाएंगे, जिससे कि हमारा जो मार्जिन है वो बाहर की साइड को दिखे नहीं और जो हमारे धागा वगैरह निकलने के चांस रहते हैं ना वो सारा कुछ अच्छा मतलब नहीं निकलेगा और अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। तो दोनों साइड हमने फिटिंग कंप्लीट कर ली है। अब स्लीव्स बनाएंगे। तो स्लीव्स बनाने के लिए हम यहाँ पर डिज़ाइन तैयार करेंगे। तो यहाँ पर भी सेम तरीके से एक एक इंच के स्क्वायर में हमें यहाँ पर कपड़ा कट कर लेना है। तो ये हमने यहाँ पर ऐसे ही छोटी छोटी सी टुकड़े कट कर लिया है और कट करने के बाद ऐसे कोने से कोना मिलाना है और यहाँ पर उसी तरह से पैटर्न तैयार करना है जैसे हमने बैक नेक में पैटर्न तैयार किया है। तो सेम तरीके से यहाँ पर भी ढेर सारे पैटर्न तैयार करेंगे, मतलब जितनी जिस हिसाब से हमारी स्लीव्स की चौड़ाई वगैरह होगी उसी हिसाब से हमने यहाँ पर एक पैटर्न तैयार कर लिया है। और अब यहाँ पर देखो जितना हमारा मार्जिन रहता है उतना छोड़ने के बाद पैटर्न रखेंगे, क्योंकि उधर लगाने का कोई मतलब नहीं है, वैसे भी फिटिंग के बाहर ही चले जाएंगे। तो मार्जिन के अंदर हमें क्या करना है, बस इनको इस तरह से रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो कोना साइड हमारा अंदर की साइड है। अब यहाँ पर हमने अपना मेन फैब्रिक लिया हुआ है। मेन फैब्रिक के सीधे साइड में अस्तर के फैब्रिक को रखना है और जो पैटर्न है उनको बीच में रखा है और आगे की साइड जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमने कट करके निकाल दिया है।
अब यहाँ पर हमारा जो मार्जिन है उसको हम अपने अस्तर वाली स्लीव्स की साइड को मार्जिन को करते हुए सिलाई लगाएंगे, लेकिन जो पैटर्न है उनको ध्यान देना है, उनको हमें अस्तर वाले वो मेन फैब्रिक की साइड को ही फोल्ड करते हुए रखना है। अब ऐसे सिलाई लगाने के बाद इसको हम इस तरह से सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद अब हम यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो बस यहाँ पर अच्छे से सिलाई लगा देंगे फिनिशिंग वाली। ये हमने सिलाई लगा दिया। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपना मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेंगे। तो बस यहाँ पर मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक में बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। ये हमने यहाँ सिलाई लगाया और इसके बाद जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें कट कर देना है। ये हमने कट कर दिया है। अब इसके बाद इसको हम इस तरह से लगाएंगे। जो भी साड़ी की लेस है तो लेस को हम यहाँ पर सिल देते हैं। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया है। ये डिज़ाइन पहनने के बाद बहुत ही प्यारी लगती है। तो देख सकते हो ये हमने यहाँ पर बना लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर इसको डबल फोल्ड करके अपनी फिटिंग डालेंगे। तो जो भी आपकी फिटिंग साइज़ हो वो यहाँ पर डाल दीजिएगा। तो दोनों स्लीव्स में ऐसे ही फिटिंग साइज़ डाल देनी है इस तरह से। तो देखो बराबर बराबर से हमने एक में केवल इंची टेप से नाप के डाला और फिर इसके बाद बराबर से हमने निशान डाल दिया। अब इसके बाद यहाँ पर इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमने यहाँ लाइन ड्रॉ कर लिया। सेम तरीके से इधर भी हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इसी लाइन के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं इस तरह से। ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया और दोनों में हमने सिलाई लगा लिया है, ये फिटिंग डाल दिया। अब इसके बाद इसको हम सीधा कर लेंगे। तो स्लीव्स को हम सीधा करके ले लेते हैं। ये हमने दोनों स्लीव्स सीधी कर ली है। तो देख सकते हो कितनी प्यारी डिज़ाइन लग रही है पहनने के बाद। अब चलो यहाँ पर हम स्लीव्स को लगाते कैसे हैं वो सीखते हैं। तो जो हमारा ब्लाउज़ है उसे उल्टा लेना और स्लीव्स सीधी लेनी है और जो हमारा हाफ इंच डाउन है उसे ऊपर की साइड को रखना है। तो ये स्लीव्स इधर लगेगी, इस तरह से स्लीव्स को लगाएंगे। अब हम स्लीव्स को लेंगे और इसको अंदर की साइड ऐसे डालेंगे अपने आर्म होल के अंदर। ऐसे दोनों को की गोलाई हम इस तरह से नाप लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर डाला और डालने के बाद दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर है। और यहाँ पर हम सिलाई कैसे लगाएंगे, जो हमारा मार्जिन है उसको हम अपने फ्रंट पार्ट की साइड को फोल्ड करेंगे और जो स्लीव्स का मार्जिन है उसके अपोजिट साइड फोल्ड करेंगे। और जो ब्लाउज़ वाला है उसको हमने फ्रंट पार्ट की साइड को तीरा बना के फोल्ड करा है और बस इसी तरह से हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे गोलाई पे सिलाई लगा लेंगे। तो बस इस तरह से यहाँ पर हम सिलाई लगा के इसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया। अब इसको सीधा कर लेंगे। तो देखो एक स्लीव्स हमारी लग के कंप्लीट हो गई है। अब जैसे हमने ये वाली स्लीव्स लगाया है सेम ऐसे ही दूसरी स्लीव्स भी हमने लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब दोनों स्लीव्स लगाने के बाद यहाँ पर नीचे से हम इस तरह से एक्स्ट्रा का फैब्रिक कट कर देंगे। अब कट करने के बाद यहाँ पर जो हमने पिन लगा के रखा था उनको निकाल देंगे। निकालने के बाद इसको हम ऐसे रखेंगे और जो हमारा मार्जिन है दोनों को फ्रंट पार्ट की साइड को रखेंगे और नीचे से ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर से एक बार ऐसे फोल्ड कर देंगे। और यहाँ पर अब हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे।
तो ये हमने नीचे का बॉटम भी फोल्ड कर लिया है। तो देख सकते हो इस तरह से ये हमारा पूरा ब्लाउज़ बन के रेडी हो गया है designer blouse. I hope आपको ये ब्लाउज़ पसंद आया होगा और डिज़ाइन भी पसंद आई होगी, समझ में भी आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आया है, समझ आया है और कुछ भी चीज़ें आपको पूछनी है तो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो कैसा लगा है वो भी कमेंट्स करके बताना और अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो फटाफट से लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना जिससे कि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए।